हालो एवरीवान वेलकम टो अराइव ओनलाइन क्लासे दिस प्रवेन है प्रिवेस यहर एश्पी टैट के कोश्चिन सीरीज में आज का जो चाप्टर है इस प्लांट किंडम क्लास प्लस वन का चाप्टर नमबर यह थ्री है NCRT में काफी कुछ इसके बारे में देख के रखा हुआ है लेकिन अगर मैं HPTAT की वेटिज की बात करूं तो कुछ खास वेटिज इसके नहीं है क्योंकि सारे टोटल मिलाके अभी तक जितने भी पेपर हैं सिर्फ 15 कोश्चिन निकल के आए हैं जिनका कोई खास वेटिज आप देख सकते हैं कि नहीं है अगर मैं बात करूं कि जैसे स्टार्टिंगी पेपर में दो या तीन या एक कोश्चिन जो है यहां से पूछा गया है और जैसे 2014 के पेपर है 16 पेपर 1 पेपर 2 16 में और 17 में कोई भी कोश्चिन यहां से नहीं पूछा गया है 2020 में एक कोश्चिन पूछाए पेपर वन में इस तरह से मतलब कुछ खास वेटे जहां से इस प्लांटिंग्डम का नहीं देखने को मिला बट स्टूडइन अगर मैं चाप्टर की बात करूं यह जो चाप्टर है इसमें बहुत सारी कुश्चिन बनते हैं जो कि अगर किसी को जस्ट ऐसे देख के जो हाइलाइटिड कोश्चिन है वही बहुत सादा है थेक है बागे डीप कोश्चिन तो अलग बात है अगर एक्जामिनर ने कुछ डीप डाला तो आप क्या करेंगे प्लांटिंग्डम को मैं एंड में कोश्चिन के बाद थोड़े जो इंपॉड़े और एडिशनल कोश् जैसे कि अगर मॉर्फलोजी प्लांट की है तो पहले नहीं उससे कोई कोश्चिन ते जादा बाद में अभी जो है 788 कोश्चिन भी वहाँ से पूछ रखे है तो अभी ऐसा मतलब कुछ भी चेंज हो सकता है प्लांटिंग ने अपने एक इंपॉड़ेंट चेप्टर है तो यहां से यह common question है पहले भी बहुत बार पूछा गया question है दो तिन बार repeat हुआ है पिच्चर प्लांट यहां पे इसका correct option हो जाएगा लगी में इस प्लांट पो होते हैं जिनके root में legumes बने होते हैं और यह mainly nitrogen को fix करने का काम करते हैं next question is which of these phenomenon takes place in plant बहुत ही basic question यह पूछा गया है यहां पे option यह photosynthesis we know that जब जो है plant में food production होता है glucose की formation होती है sunlight और chlorophyll की presence में उसे photosynthesis कहते हैं transpiration जब surface of leaf से water vapor का loss होता है water का loss in the form of water vapor उसे transpiration कहते हैं और respiration plants में भी वैसे ही होती है जिसे human में like मतलब mechanism अलग होता है लेकिन जिस तरह से हम oxygen लेते हैं सांस के लिए plant भी oxygen का ही use करते हैं respiration के लिए यह आप ना समझें कि CO2 का use करते हैं लेने के लिए CO2 रिक्वाइर होती है plants को for photosynthesis यहां पर इसका सही आंसर all of these हो जाएगा next question है Mimosa pudica that is touch me not chewimui का जो plant होता है वो close हो जाता है जब हम उसे एक दम touch कर लें ठीक है leaflet due to the process तो वहां पर क्या process होता है तो student यहां पर इसका सही आंसर हो जाएगा nastic moment nastic moment एक special तरह की moment होती है जो touch me not plant शो करता है transpiration अभी मैंने आपको बताया water loss photo respiration क्या होता है student यह कैसा process है जो involved करता है यानि कि वो fix करता है carbon carbon को carbon dioxide से fix करने का काम करता है और यह light की presence में होता है और यह जादा तर तब होता है जब oxygen के concentration plant में ज्यादा होती है और chloroplast में यह process जो है initiate होता है और nastic moment में आपने यह point भी ध्यान में रखना है कि यह जो movement होती है यह stimuli की वजह से होती है किसी stimulus की वजह से होती है और यह movement directional नहीं होती है कि अगर touch किया तो इसी तरफ move करना है या इसी तरफ move करना है ऐसा नहीं है यह non-directional movement होती है या तो देखिए stimulus क्या हो सकता है temperature हो सकता है कोई जो है यहां पर जैसे touch एक छूना किसी चीज़ को या फिर humidity जो है humidity की वजह से भी plant ऐसी moment जो है वो शो कर सकते हैं यह सारे example आपको mind में रखने है और यहां पर दूसरी term है tropic moment तो tropic moment आपने term सुन रखी होगी जैसे phototropism, geotropism यह terms जो है इसमें आते है phototropism का मतलब होता है photo means light, tropism movement होना light की तरफ को plant part की movement होना दूसरा है geotropism, geotropism usually roots शो करते हैं positively geotropic होते हैं यह क्योंकि यह towards earth जो है water surface की तरफ जो है एक तो geo word यहां पर छिपा हुआ है मतलब towards earth, roots जो है towards earth जाते हैं या फिर source of water की तरफ जाती हैं तो एक और term यहां पर use होते हैं और वो दूसरी term जो है that is hydro, one second, hydrotropism तो तीन terms मैंने आपको बताई hydrotropism, phototropism and geotropism geo word towards earth, hydro for water and photo for light next question botanical name of brinjal तो यहां पर मैंने आपको यह question पहले भी करवा चुकी हूँ मैं यहां पर पैंथेरा लियो यह होता है आपका लाइन का solenum tuberosum होता है आलू का और यहां पर pisium satyvum होना था pisium satyvum यह जो है आपका P का होता है और solenum melongena जो है वो हो जाएगा आपका brinjal का option C correct हो जाएगा fucoxanthin is found in options है red algae, brown algae, green और blue green algae तो देखिए red color जो होता है algae का वो red होता है due to phycoerythrin phycoerythrin pigment की वज़े से red इसलिए red algae कहते है उसे brown algae यहां पर पुछा हुआ है तो यहां पर fucoxanthin उसमें होता है यानि कि B option सही हो जाएगा green color common है chlorophyll के वज़े से होता है blue green algae में भी chlorophyll present होता है और वैसे student chlorophyll हर तरह की algae में present होता है NCRT में एक flow chart बना हुआ है एक तरह से table बना हुआ है वो आप उसकी थोड़ी से information note के लेजे यह जो 3-4 यहां पर classes की बात की जाती है अल्गी की तो एक होता है student green algae एक है आपको ब्राउन अल्गी और red algae इनको तो मैंने बता दिया कि pigment किसकी वज़े से आता है class का नाम भी लिख लेजे green algae की जो class है उसे कहते है chlorophyce chlorophyce class और brown algae की class को कहते है student pheophyce इसके बाद red algae की class का नाम है रोडोफाइसी ओके यह आप से पूछा जा सकता है class भी जैसे अगर पूछ लिया कि इस class में कौन सी तरह की chlorophyll होते है chlorophyll note कर लेंगे हाँ पर chlorophyce में chlorophyll A और chlorophyll B होता है pheophyce में chlorophyll A and C होता है और chlorophyll जो आपका red algae है उसमें chlorophyll A and D यानि कि chlorophyll A आप देख रहे हैं सभी classes में होता है बलकि यहाँ पर B सिर्फ green algae में C सिर्फ आपके brown algae में और red algae में जो है वो D होता है D chlorophyll D तो यह याद रखें इसके साथ table में अब additional question आपसे stored food material से भी पोच सकते हैं जैसे कि पहला algae आपके पास green, brown and red green algae में stored food material होता है student simple starch brown algae की बात करेंगे तो mentol and leminarin और अगर आपसे red algae पोचेंगे तो इसमें जो है floridian starch होती है अलग से mention है student तो इसलिए important हो जाता है okay तो यह classes और classes को क्या कहा जाता है कौन सा pigment होता है यहाँ से यह question सारे बहुत important है erisha और faneria दोनों ही bryophyte से belong करते हैं लेकिन bryophyte की भी जो आगे students classes है उसमें एक जो है NCRT में mention है that is liverwort and दूसरा है student mosses तो आप जो है mosses की classes में आती है student protonima जो stage होती है और अगर आप थोड़ी से information इसकी note करेंगे that is protonima के बारे में जो protonima stage है यह पहली stage आती है life cycle में और यह first जो stage है protonima यह जब developed होती है that is directly यह कहां से developed होती है directly from spore spore जब इनके germinate करते हैं तो पहली stage क्या बनेगी क्यानि अगर हम ऐसे लिखें कि spore से आगे क्या बन रहा है first stage protonima बन रही है और students इसके बाद क्या है इसकी second stage भी आप लिख लीजे जैसे first पूछा है हो सकता है second भी पूछ किया जाए तो second stage leafy stage इसकी होती है जो कि secondary protonima से आगे develop होती है फनेरिया के अगर बात करें यहां पर फनेरिया मॉसस से भी लॉंग करता और उसमें protonima stage होती है उसके structure में यहां पर छोटी छोटी roots like structure ब्रायोफाइट्स में roots नहीं होती इनको हम क्या कहते हैं रहिजवाइट्स कहते हैं hair like चूटे चूटी growth होती है इसके बाद यहां पर leafy structure इस तरह से होता है student इनको simply NCRT के according leaves कहा गया है इसके बाद यहां से एक बड़ा सा सीटा इस तरह से निकलता है और यहां पर topmost पर जाके उसका capsule होता है तो यहां से मैं आपको यह बताना चाहती हूँ इसे जो है कहते है सीटा SETA तो इसमें जो यह portion होता है जिसमें capsule include होता है वो sporophyte होता है इसमें और यह जो है ब्रायोफाइट में उसे क्या कहते है इस तरह से question पूछा जाए तो उसे हम गेमीटोफाइट या गेमीटोफिर्टिक वो होती है और यह स्टूडेंट हेपलॉइड होती है यह भी नोट के लिचे हेपलॉइड होती है यह ठीक है अब इसके बाद यह जो डिवेल्प करते ह है इसके structure इसी में sex organs बनते हैं इंthridium and archegonium इंthridium for male and archegonium for female और वहां से जो है fertilization के बाद zygote बनता है इसमें zygote बन गया फिर zygote जो है एकदम से reductional division नहीं कर लेता है वो एक multicellular body बनाता है जिसे हम sporophyte कहते हैं तो एक तरह से माल लीजिए कि gametophyte से आगे चलके sporophyte बन रहा है sporophyte में फिर अंदर क्या हो जाता है उसके sporophyte की good cells जो है वो reductional division जिसे हम meiosis कहते हैं यह meiosis होती है sporophyte के अंदर और यहां से फिर क्या heploid spores जो है वो बन जाते हैं तो यह थोड़ी सी कुछ important points यहां से निकल के आते हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं इस question का यहां पर right answer प्रोटनी मस्टेच फिनेरिया हो जाएगा ठीक है जी next question प्रोथेलस ओफ ड्रायोपटारिस तो यह question आपका terudophyte से पूछा गया है directly NCRT से है डिरेक्ट लाइन जो है NCRT की that is thaloid gametophyte जो है एक तरह से लिखा हुआ है कि photosynthetic यह होता है Prothalus thaloid होता और gametophytic होता है यहां पर option A जो है इसका correct हो जाएगा और यह भी point आप ध्यान रखें कि Prothalus free living होता है free living राइट अब यहां पर बात की गई है drive terrace की तो drive terrace क्या है एक terudophyte है यह मैंने आभी आपको बताया और terudophyte की भी आगे जो classes है मैं आपको बता देती हूँ कि NCRT में है terudophyte है इसकी जो है कौन-कौन सी classes है चार classes एक का नाम है silo ceda दूसरा है lyco ceda इसकी बाद third है spheno ceda और fourth one है that is taro ceda अब यहां पर diopteris जो है इस class जो आपका taro ceda है उससे बिलॉंग करता है और इसका other member terrace भी है और addendum भी है ठीक है दो और आप इसका नाम याद रखेंगे ठीक है next question is which of the following is not an invasive alien species in Indian context तो यहां पर देखें लेंटाना लेंटाना कमारा कुंकि बहुत common है और यह भी बहुत नुकसान करती है अधर बायो डिवसिटी को पार्थीनियम यह भी जो है नुकसान करती है वीड है इकॉर्णिया यह भी alien species है cynodon जो है जिसे हम दूप ग्रास कहते हैं तो यह alien species नहीं है इंडिया में बहुत माना जाता है इसे तो c जो है यहां पर करेक्ट हो जाएगा पार्थीनियम और लेंटाना इकॉन यह तीन नाम याद रखेंगे alien species इसलिए कहा जाता है क्योंकि बाहर से आई गई है और इंडिया में आके हमारे लिए यह नुकसान कर रही है हमारे लिए फाइदे का काम इनसे कुछ नहीं होता है next question algal bloom imparts a distinct color to water due to algal bloom आपने देखा होगा क्या होता है कि nitrogen और phosphorus जादा होने की वजह से plant body में algae की काफी जादा growth हो जाते है normal से जादा कुछ चोटे से time period के अंदर ही काफी जादा growth हो जाती है और उसे हम क्या कह देते है algal bloom कह देते हैं और इसकी वजह से क्या होता है कि algae है आपको पता है एक plant है तो उसे oxygen की जरूरत है oxygen level जो है उस water body में low हो जाएगा other water में रहने वाले जितने भी organism उनको नुकसान होता है इनसे तो वो जो एक particular color वहाँ पर आता है जाधतर green color वाली algal bloom देखने को मिलती है तो pigment की उनकी अंदर जो pigment है उनकी वजह से वो होता है तो प्रेटाइल्स जो है psychates को बोला जाता है जो psychate species है वो आज की date में ज्यादा तर species इसकी endangered है खत्रे में है because over exploitation इनका हो रहा है तो जैसे की tropical और subtropical reason में जैसे reptile और panda जो है एक तरह से endangered माने जाते हैं तो यह भी psychate भी उनकी तरह endangered consider किये जा रहे है रेप्टाइल्स की तरह तो इनको reptiles of plant kingdom इसलिए कहा जाता है ठीक है अब एक और आप note कर लेंगे जो teridophytes होते हैं teridophyte remember teridophytes इनको botanical snake बोलते हैं botanical snake बोलते हैं क्यों क्योंकि देखिए जैसे हम बात करते हैं quadata की classes की तो पहले जो है amphibian spices आता है पहले सबसे पहले spices फिर जो है amphibian then reptiles आते हैं और उसके बाद eves और फिर mammals आते हैं वैसे plant में जो है bryophytes आते हैं bryophytes से पहले algae bryophyte teridophytes then your gymnosperm and angiosperm इस तरह से आते हैं तो बोलते हैं कि amphibian के बाद जिस तरह से reptiles आते हैं ठीक है वैसे ही plant kingdom के amphibian bryophytes को कहा जाता है तो bryophytes के बाद teridophytes आ रहे हैं और यहां पर reptiles आ रहे हैं बस इसको correlate करके जस्ट बोल दिया कि यह क्या है botanical snake है और reptiles में जादातर स्नेक भी reptiles में आते हैं तो इसलिए जस्ट इसको यहां पर question को जो है वो explain इस तरह से मतलब यह होगा और यहीं इसका reason है राइट next question है आपका joker of plant kingdom plant kingdom का joker कहा जाता है mycoplasma को student अगर माने तो यह plant से belong नहीं करता है यह kingdom monera का member है kingdom monera में आता है यह कैसा organism है एक ऐसी cell है जो जिसके पास cell wall भी नहीं होता है otherwise monera के पास bacteria है उनके पास cell wall होता है murine peptidoglycan इसके पास नहीं है और यह without oxygen भी survive कर सकता है और यह अपनी जो shape है size है उसको भी change कर सकता है according to situation और यह plants के अंदर as a parasite भी रह सकता है इसलिए इसको joker of plant kingdom कहा जाता है साइनो बेक्टिरिया की बात करें तो commonly इसको blue green algae कहा जाता है और यह भी monera से बिलॉंग करता है bryophytes जो है plant का एक group है और thallophytes जो है collectively कहा दिया जाता है उन plants को जिनकी body thalloyd होती है true roots true stem और true leave in में absent होते है next question है अगार अगार is obtained from तो अगार अगार एक जो है आपसे solution है जिसका यूज जो है biology labs में भी किया जाता है solutions बनाने के लिए growth करने के लिए bacteria बग्यार कि तो यह red algae से लिया जाता है gilandium and gracil area दोनों ही member है red algae के यहाँ पे option c correct हो जाएगा इस question के लिए next है green algae is rich in protein and used as a food supplement even by space travelers तो यहाँ पर student इसका सही answer हो जाएगा that is spirulina spirulina के साथ एक और algae है जो space में ले जाए जा सकती है वो भी आप note कर लेजे क्यूंकि कई बार option में इससे दिया जाता है chlorella इसको भी space में यह भी जो है protein rich होती है तो यहाँ पर option d correct हो जाएगा और दूसरा भी आप नहाम यहाँ पर लिख लेंगे आपको traditional question इस chapter से मैं students आपको बता देती हूँ students जो algae है algae के जो members है specially जब हम बात करते हैं brown algae की तो उनकी body किसी substratum से attach होते है substratum ऐसी जगा जहाँ पर वो attach है उसे substratum बोर है तो जिस structure के साथ वो base जो है जहाँ से वो attach होते है उसे क्या कहते है hold fast कहते है hold fast और यह special feature आपका brown algae का examples ज़रूर देखके जाएं जैसे कि कुछ common example green algae के मैं आपको बताऊं wall walks है eulothrix है brown algae की बात करें तो laminaria question कैसे भी पूछा जा सकता है student NCRT के example ही पूछते हैं other fucus है और इसके बाद आपके red algae आ जाती है तो दो तो मैंने अभी आपको बताए Glaciaria जिलेंडियम जहां से हम अगार अगार लेते हैं और इसके अलावा porphyra भी आपको ध्यान में रखना है right NCRT में लिखा हुआ है कि कुछ member brown algae और red algae के एक special substance जो है वो release करते हैं large amount में और क्या substance है वो उन्हें कहते है hydrocolloids ये hydrocolloids ऐसे substance होते हैं जो water को hold करने के capacity रखते हैं water holding substances highlighted है पूछा जा सकते हैं commonly chin plants को हम hards tail कहते हैं वो कौनसे plant group में आते हैं student वो आते हैं teridophytes में इन्हें commonly हम ferns भी कहते हैं ferns कुछ important question आपको यहाँ जिमनोस्पम से पूछे जा सकते हैं एक तो पाइनस से root से और एक cycle से क्या question है देखिए आपसे पूछा जाएगा कि pinus जो है वो association बनाता है symbiotic association with fungus तो उसे क्या कहते हैं हम उसे कहते हैं माई को रहीजा माई को रहीजा उसे कहते हैं अब एक और association जिमनोस्पम की होते देखिस साइकस साइकस की roots के साथ association होते हैं यहाँ पर साइनो बक्तिरिया की साइनो बक्तिरिया अब यह association बनाते हैं for nitrogen fixation और इन roots को specialized root को korreloid root कहते हैं साइकस वाली root को और pinus वाली को माई को रहीजा यहां पर कहते हैं और साइकस का जो कौन होता है मेल कौन सबसे बड़ा होता है और उसाइकस जो है एक एक ऐसा जीम्नसपरम है जो unbranchion होता है branching जो है इसमें नहीं होता है यूजरी जिम्नुस्पर्म है तो मैक्सिमम जो है वो इनकी प्लांट्स जो है प्रांचिंग शो करते हैं लेकिन आपने याद रखना है कि साइकस ऐसा नहीं करता है एंजिस्पर्म में NCRT में हैं कि टॉलेस्ट एंजिस्पर्म कौन सा है मोस्ट एडवांस माने जाते हैं जिस्पर्मिक प्लांट जो है यो केलिप्टस जो है सबसे लंबा होता है और अगर स्मॉलेस्ट की बात करें फ्लारिंग प्लांट यहां पर बता रहे हूं आपको वुल्फिया होता है जिम्नुस्पर्म भी नोट के लिजे कि टॉलेस्ट और स्मॉलेस्ट तो टॉलस्ट जो है जिम्नुस्पर्म हो जाएगा यह जिशी क्योइबाग ऑर स्मॉलेस्ड यह ज्यम्नुस्पर्मिक फिग्मिय ऑर स्मॉल्लेस्ट जैंपूछ इन की शूंपिश की जोम शीजंट म प्लांट की मॉर्फोलोज और जो भी आगे question important है फिर आपका उसके बाद human physiology है तो जैसे पर तक मेरी पूरी कोशिश है कि आपकी question में complete करवा दों और होप सो की complete हो भी जाएंगे and thank you so much for watching अगर आपको पन्जेन पसंद आता है तो please like the video and subscribe the channel thank you so much in the next video me bye bye have a nice time and take care